इस बार केसर हमारे खेतों में।
बहुत ज़्यादा है।
Hello friends, welcome back to my channel Mera Himachal Sangla valley. तो फ्रेंड्स, मैं मंजू नालंदा आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने चैनल Mera Himachal Sangla Valley में। तो इस वक्त मॉर्निंग के पूरे पौने सात हो गए हैं और मैं मॉर्निंग वॉक से वापस आके फिर जा रही हूँ अपने रिमो में। रिमो मीन्स किन्नौरी भाषा में बोलते हैं खेत को रिमो, रिम। तो खेत में जा रही हूँ। कौन से खेत में जा रही हूँ आज? बहुत दिनों के बाद, जैसे कि आप लोगों को पता है कि हमारे किन्नौर में केसर की खेती भी होती है। तो केसर की खेती मैंने पिछली बार भी आप लोगों को दिखाई थी और उसमें बहुत सारा केसर लगा था। तो इस बार भी मैं वही देखने जा रही हूँ, क्योंकि उसका टाइम अक्टूबर लास्ट और नवंबर ये 10-15 तारीख तक, नवंबर लास्ट लास्ट तक रहता है। तो ये सही समय केसर की खेती का होने का। तो देखने जा रही हूँ कि कितनी हुई है, कितनी नहीं हुई है। तो आप लोगों को भी दिखाती हूँ। पिछली बार तो मैंने आप लोगों को दिखाया था और आज मौसम दिन ब दिन हमारी सांगला वैली का साफ ही रह रहा है, एकदम साफ, नीट एंड क्लीन। तो मेरे हस्बैंड भी आ रहे पीछे और मैं पहुँचने वाली हूँ खेत में। तो बहुत टाइम से नहीं देखा, सीजन में इतना बिजी होने के कारण केसर की खेती में आने का टाइम ही नहीं लगा। आने का भी मतलब ही नहीं था क्योंकि इसका टाइम हुआ ही नहीं था अभी तैयार होने का। तो फाइनली पहुंच गई हूँ खेत में आके और यहाँ पे दिखाते हैं आप लोगों को। ओ बच्चा <laughs> इतना केसर हुआ है ना कि पूछो मत, इतने फूल ही फूल हुए कि पूछो मत भाई, भयानक वाले फूल हुए यहाँ तो खतरनाक तरीके से। आप लोग देखोगे तो हैरान हो जाओगे कि भाई सांगला वैली में इतना ज़्यादा केसर। और जिसको भी ऑनलाइन चाहिए और डिमांड पहले ही दे दें केसर की। <laughs> केसर की खेती दिखाने से पहले सबसे पहले दर्शन कर लीजिए किन्नर कैलाश की हसीन वादियों के। तो ये किन्नर कैलाश की हसीन वादियाँ, ओम नमः शिवाय। और इसके साथ ही चारों तरफ का नज़ारा, वाओ। तो उन पहाड़ियों पे आप लोगों को ये देखिए बर्फ़ देखने को मिलेगी। तो ये तो मैंने पहले भी आप लोगों को बात कही थी कि कोई बारिश नहीं हुई है, कोई मौसम ख़राब नहीं हुआ, लेकिन बर्फ़बारी पहाड़ियों पे हो चुकी है क्योंकि माइनस में टेम्परेचर चला हुआ है, ठंड बहुत ज़्यादा हो गई है सांगला वैली में। और इसके साथ ही सांगला कंडे की हसीन वादियाँ और ये हमारे एप्पल के पेड़, अब ये पत्तियाँ सूख रही है और नीचे झड़ रही है। तो पतझड़ का मौसम, चारों तरफ येलो और थोड़ा थोड़ा ग्रीन नज़र आएगा आप लोगों को। ऑटम सीजन स्टार्ट है। तो ये पत्तियां भी हम लोग घर ले जाते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक सेब का पेड़ जिसमें सूखे सूखे सेब लगे हैं, लेकिन इनमें ना रश बहुत ज़्यादा होता है भरा हुआ। तो एक सेब यहाँ भी बचा हुआ है। इस तरह से हमारे सेब के पेड़ों में बहुत से सेब होते हैं, एक एक इक्का दुक्का होता ही है। यहाँ भी देखिए, तो इनको खाली नहीं किया जाता है पूरा। ये देखिए यहाँ पे सेब का दाना एक, और इतने काले, इतने रस वाले ये सेब है लास्ट के भयानक काले। तो धूप भी आनी शुरू हो गई है पहाड़ियों पर क्योंकि मौसम साफ़ है। लगा क्या इस बार केसर हमारे खेतों में?
बहुत ज़्यादा है।
बहुत ज़्यादा है।
कम से कम दस ग्राम इकट्ठा किया मैंने इस बार।
<laughs> सच बोलो, कहाँ लगाया फिर?
हाँ हाँ। कद्दू लगना यहाँ। कद्दू ही कद्दू है इस बारी।
सच में इस बार कद्दू ही कद्दू हुए वैसे। हाँ ये बात तो सही बोली। वैसे पता नहीं क्या हो गया हमारी केसर की फ़सल को इस बार हुई नहीं, नज़र लग गई शायद। <laughs> तो फाइनली ये है हमारा केसर का खेत। तो आप लोग देख सकते हैं इसमें कोई गुढ़ाई नहीं है, क्योंकि इसमें दूसरी फ़सल साथ में थी जिसकी हो चुकी है कटाई, और उसके बाद जब ये निकलता है बाद में तो ये केसर है। तो केसर इतना ज़्यादा है कि यहाँ पे एक भी फूल इस बार केसर का हमारे तैयार नहीं हुआ है। मैं जानबूझ के आपको <laughs> झूठ बोल रही थी कि इतना ज़्यादा केसर का फूल हुआ है कि आप लोग ऑनलाइन ऑर्डर कर दो। तो देख सकते हैं ये है केसर का पौधा जिसमें कुछ भी नहीं हुआ है, बिल्कुल भी नहीं हुआ है। ये देखिए, ये देखिए, कुछ भी नहीं। ओ भाई, केसर के खेत से केसर नहीं, सेब ही सही। तो मेरे हस्बैंड बोल रहे हैं कि उनको एक दो फूल शुरू में मिला था, लेकिन अब यहाँ पे कोई फूल नहीं है, सिर्फ़ दो ही फूल हुए हैं हमारे यहाँ पे। तो <laughs> दो फूल मेरे हस्बैंड ने चट कर दिए। <laughs> वो बचे ही नहीं है। चलो कोई बात नहीं, कभी फ़सलें आती है कभी नहीं आती है, हर साल फ़सलें भी नहीं आती है। तो उसी तरह से हर हर चीज़ का ऐसा ही होता है कि हर साल ना दिवाली अच्छी नहीं आती है सबकी। तो चलिए दिखाई देते हैं आप लोगों को 2024 का सांगला वैली का केसर का खेत, यानी खेती। तो फूल ना देखा, कम से कम डाली तो देख लीजिए। तो ये केसर की डाली है जो हरे हरे रंग में आप लोगों को इस तरह नज़र आएगी। ऐसा लग रहा है जैसे दाब होती है ना, ध्रुव। <laughs> दाब दाब जिसको बोलते हैं, तो उसकी तरह ये लग रही है। लेकिन ये बहुत मुलायम होती है, नरम होती है, एकदम प्यारी प्यारी। <laughs> तो ये है केसर का फूल। तो है ना खूबसूरत बात, वाओ।